दोस्तों, क्या आप जानते हैं पृथ्वी तक सूरज की रोशनी को पहुँचने में आठ मिनट और सत्रह सेकंड्स का समय लगता है? और क्या आप जानते हैं पृथ्वी गोल है लेकिन वो हमें समतल क्यों दिखाई देती है? और क्या आपको पता है पृथ्वी पर सात देश ऐसे हैं जिन्होंने अपने क्षेत्रफल से 40 परसेंट से ज्यादा पृथ्वी को घेर रखा है? अगर नहीं तो आज इस वीडियो में मैं आपको पृथ्वी से जुड़े कुछ ऐसे Amazing facts को बताऊंगा जो आपकी सोच को थोड़ा बदल देंगे। तो बात करते हैं फैक्ट नंबर वन की। दोस्तों, पृथ्वी पर एक दिन में अस्सी लाख से ज्यादा बार बिजली गिरती है और अगर बात करें एक सेकंड की तो एक सेकंड में लगभग सौ बार बिजली गिरती है। मतलब जितनी देर में मैंने इस फैक्ट को बताया है उतनी देर में सोलह सौ से ज्यादा बार बिजली गिर चुकी है। अमेजिंग। फैक्ट नंबर टू, दोस्तों पृथ्वी पर कभी भी पानी की कमी नहीं हो सकती, ऐसा कुछ लोग सोचते हैं। अगर आप भी ऐसा सोचते हो तो आप गलत सोचते हो, क्योंकि पृथ्वी पर जितना भी पानी मौजूद है उसमें से सिर्फ तीन परसेंट पानी ही पीने लायक है, बाकी सत्तानवे परसेंट पृथ्वी पर मौजूद पानी पीने लायक नहीं है। और वैज्ञानिकों का कहना है कि पानी पृथ्वी पर तीसरे विश्व युद्ध होने की जड़ भी बन सकता है। फैक्ट नंबर थ्री, दोस्तों Russia, Antarctica, Canada, China, United States, Brazil और ऑस्ट्रेलिया, ये पृथ्वी के वो सात देश हैं जिनके क्षेत्रफल ने चालीस परसेंट से ज्यादा पृथ्वी को घेर रखा है। मतलब आधी से थोड़ी कम पृथ्वी केवल इन सात हिस्सों ने ही घेर रखी है। वाह। फैक्ट नंबर फोर, दोस्तों पृथ्वी पर भले ही एक दिन में चौबीस घंटे होते हों, लेकिन आज से साढ़े चार सौ साल पहले पृथ्वी पर एक दिन में छब्बीस घंटे हुआ करते थे। उस समय टाइम का मैनेजमेंट कुछ अलग तरीके से हुआ करता था, जिस वजह से उस समय एक दिन में चौबीस नहीं बल्कि छब्बीस घंटे हुआ करते थे। फैक्ट नंबर फाइव, दोस्तों भले ही गोल्ड इस टाइम पर इतना महंगा हो कि हर कोई इंसान सोने को ना पहन सके, लेकिन पृथ्वी पर इतना गोल्ड मौजूद है जिससे पूरी पृथ्वी पर डेढ़ फीट गहरी एक परत बिछाई जा सकती है। फैक्ट नंबर सिक्स, दोस्तों जैसा आप सभी को पता है कि पृथ्वी के बहत्तर प्रतिशत हिस्से में पानी है, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि पृथ्वी के केवल ग्यारह परसेंट हिस्से में कृषि होती है, जिसमें साग सब्जी फल और अनाज उगाया जाता है और इन्हीं चीजों से एक आम आदमी अपना जीवन व्यापन करता है। फैक्ट नंबर सेवन, दोस्तों इस समय पृथ्वी पर एक सौ छह बिलियन लोग रहते हैं और इसके साथ ही दो लाख बच्चे हर रोज पृथ्वी पर जन्म लेते हैं। इस हिसाब से दो हज़ार पचास में पृथ्वी पर कुल लोगों की संख्या नौ पॉइंट टू बिलियन हो जाएगी, जो भविष्य में इंसानों के साथ साथ जानवरों के लिए भी मुसीबत बनेगी। फैक्ट नंबर एट, दोस्तों जब हम पृथ्वी से सूरज को देखते हैं तो हमें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं होता कि सूरज कितना बड़ा है। हमें लगता है कि दोनों का आकार एक समान ही है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सूरज पृथ्वी से तेरह लाख गुना बड़ा है, यानी कि तेरह लाख पृथ्वी जैसी गोलाकार चीजें मिलकर सिर्फ सूरज के आकार की बराबरी कर सकती हैं। फैक्ट नंबर नाइन, दोस्तों जाने अनजाने में हम कुछ ऐसी चीजें कर जाते हैं जिससे पृथ्वी को काफी नुकसान होता है। जैसे कि अगर हमसे कोई कांच की चीज टूट जाती है तो वो पृथ्वी पर गलने में चार हजार साल का समय ले लेती है और हमारे द्वारा यूज की गई पॉलीथीन को गलने में डेढ़ सौ साल से ज्यादा का समय लगता है। अगर ये चीजें रीयूज हो गई तो ठीक है, लेकिन अगर ये मिट्टी पर ऐसी पड़ी रही या धरती की सतह पर ऐसी पड़ी रही तो ये पृथ्वी को काफी नुकसान पहुंचाती है। फैक्ट नंबर टेन, दोस्तों कई लोगों को अर्थ को लेकर कंफ्यूजन है, अगर अर्थ गोल है तो उस पर मौजूद जमीन समतल क्यों? तो अगर इसे साइंटिफिकली तरीके से बात करें तो इंसान पृथ्वी पर चींटी के बराबर भी नहीं है। इंसान की तुलना में पृथ्वी कई अरबों करोड़ों गुना बड़ी है। दरअसल जब हम पृथ्वी को देखते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, तो ये इमेज हमारे अंदर एक कंफ्यूजन पैदा करती है। लेकिन थोड़ी देर के लिए मान लीजिए कि आप छोटे होते जा रहे हो और पृथ्वी बड़ी होती जा रही है, तो आपको थोड़ा एहसास हो जाएगा कि गोल पृथ्वी हमें समतल क्यों लगती है। अब अगर पृथ्वी को वापस छोटा कर देंगे तो ये वापस से हमें गोल लगने लगेगी। उदाहरण के लिए आप समुद्र के किनारे या किसी ऊंचाई वाली जगह पर जाकर खड़े हो जाओ, वहां से अगर आप दूर देखोगे तो आपको एक निश्चित दूरी के बाद आसमान धरती को टच करता नजर आएगा। ऐसा इसलिए होता है कि हर पांच किलोमीटर के बाद हमारी पृथ्वी का सरफेस कर्व हो जाता है और इसका हमें बिल्कुल भी पता नहीं चलता। और जैसे जैसे आप और आगे जाते रहते हैं ये कर्व होता रहता है, लेकिन इसका हमें बिल्कुल भी पता नहीं चलता। तो इससे ये तो साफ हो जाता है कि हर पांच किलोमीटर बाद कर्व होने की वजह से पृथ्वी गोल है। और पृथ्वी की सतह हमें समतल इसलिए लगती है क्योंकि पृथ्वी पर हम पृथ्वी की तुलना में चींटी से भी छोटे हैं। अब अगर मैं वापस पृथ्वी को स्क्रीन पर छोटा कर दूं तो आपको पृथ्वी गोल लगने लगेगी, लेकिन जैसे ही मैं इसे बड़ा कर दूंगा आपको इसकी सतह समतल लगने लगेगी। तो ऐसे ही अंतरिक्ष से देखने में हमें पृथ्वी गोल नजर आती है, लेकिन एक्चुअल में इसकी सतह समतल है। तो दोस्तों इन दस फैक्ट्स में से सबसे ज्यादा amazing facts आपको कौन सा लगा नीचे comment करके जरूर बताइएगा। और इस तरह की और ज्यादा नॉलेजेबल और इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे youtube channel Factoid Facts को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके ऑल पर जरूर क्लिक करना, तभी आपको इस तरह के और ज्यादा वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे। और अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके किसी दोस्त में शेयर हो सकती है तो प्लीज इस वीडियो को जरूर शेयर करना और जाते जाते वीडियो को एक लाइक कर देना। तो आते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।